naya kanoon लागू होने से पहले कुछ केसों को court को खत्म करने होंगे ही होंगे। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आ चुके हैं, चाहे एक तारीख लगाओ, पांच तारीख लगाओ या पचास तारीख लगाओ। कुछ ऐसे केस है जिनको naya kanoon आने से पहले जड़ से खत्म करना होगा ही होगा। और वो केस है कौन से कौन से, तो सारी बातें जान लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि naya kanoon आ कब रहा है। तो देखो, भारत के अंदर एक जुलाई 2024 से naya kanoon लागू हो जाएगा। अब ये कानून कौन से कौन से हैं, तो आपने ipc सुना होगा, ipc. अब ipc की जगह पे जो naya kanoon आ रहा है वो आ रहा है bns, bharatiya nyaya sanhita। आपने crpc सुना होगा, अब crpc की जगह पे जो naya kanoon आ रहा है वो आ जाएगा bnss, bharatiya nagrik sraksha sanhita। आपने evidence act सुना होगा, अब evidence act की जगह जो naya kanoon आ रहा है वो आ रहा है बीएसए, यानी कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम। अब इनके अंदर जो चीज थी वो इनके अंदर तो आपको मिलेगी मिलेगी, कुछ और चीज भी ऐड की गई है, जैसे कुछ धाराओं की सजा बढ़ा दी गई है, कुछ नई धारा भी जोड़ दी गई है, कुछ नए क्राइम के लिए सजा भी बना दी गई है। तो इनके अंदर जो चीज थी वो यहाँ पे मिलेगी और इनके अंदर कुछ और चीजें ऐड कर दी गई है। अब ये नाम हम ना बोल के अब ये नाम हमको बोलना पड़ेगा जी। और लेकिन ये जो चीज है ये स्टार्ट हो जाएगी एक जुलाई 2024 से। अगर एक जुलाई 2024 के बाद में अगर किसी के साथ में कुछ होता है तो उसकी एफआईआर जो दर्ज होगी वो इन कानून के तहत में होगी, उनकी प्रोसीडिंग जो चलेगी इन कानून के तहत में चलेगी। लेकिन कुछ ऐसे कानून है जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिए हैं कि ये कानून लागू होने से पहले उनको जड़ से खत्म करो, अगर किसी court के अंदर वो पेंडिंग है तो। पहला जो केस है वो है जी, अगर कोई बूढ़े माँ बाप हैं और उस बूढ़े माँ बाप को अगर उसके बेटे ने, बहू ने अगर उसको घर से निकाल दिया है, और ऐसे में अगर उस बूढ़े माँ बाप ने उसके ऊपर केस कर रखा है, यानी कि अपने बेटे बहू के ऊपर केस कर रखा है, सेक्शन 24 का, सेक्शन 24 होता है सीनियर सिटीजन एक्ट 2007 का। इस सेक्शन के तहत में अगर भारत की किसी भी court के अंदर अगर मुकदमा चलवा रखा है उस बूढ़े माँ बाप ने अपने बच्चों के ऊपर कि मेरे बच्चों ने मेरे को घर से लात मार के निकाल दिया, मेरे घर से निकाल दिया, दुकान से निकाल दिया, ऐसा कोई भी केस पेंडिंग है तो 1 जुलाई 2024 से पहले ऐसे केस, केस का निपटारा करवाना पड़ेगा। चाहे उनका बुला के समझौता करवाओ, चाहे 1 तारीख लगाओ, 50 तारीख लगाओ, 5 तारीख लगाओ, चाहे उसको सजा दो, कैसे भी करो, या उसका हक उसको दिलवाओ। इस केस के तहत में अगर कोई एफआईआर दर्ज है, कोई court में केस चल रहा है, पेंडिंग है, तो 1 जुलाई से पहले उसको खारिज यानी कि उसका निपटारा करवा दिया जाएगा। दूसरा जो केस है वो है जी डीवी का, डोमेस्टिक वायलेंस का। अगर कोई ऐसे बूढ़े माँ बाप है, उसका बेटा या उसकी बेकार बहू उसके साथ में घरेलू हिंसा करते हैं और उस बूढ़े माँ बाप ने अगर अपने बेटे या बहू के ऊपर घरेलू हिंसा का मुकदमा दर्ज करवा रखा है, चाहे वो केस अभी थाने के अंदर पेंडिंग हो, चाहे वो केस court के अंदर पेंडिंग हो, कि भैया मेरे बेटे बहू जो है मेरे को तंग कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, हमारे साथ में घरेलू हिंसा कर रहे हैं, तब ऐसे केसों को 1 जुलाई 2024 से पहले निपटवा दिया जाएगा। अगर वो केस court में, ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर है भाई, अगर वो केस court के अंदर पेंडिंग है तो court को चाहे 1 तारीख लगवानी पड़ो, 5, 10, 15 कितनी भी लगवानी पड़ो, 1 जुलाई से पहले पहले ऐसे केसों का निपटारा करवाया जाएगा। 7 लाख केस पेंडिंग, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, भारत के अंदर टोटल भारत के अंदर ऐसे जो केस है वो 7 लाख केस पेंडिंग है। ऐसे बूढ़े माँ बाप जो हैं वो परेशान है अपनी औलाद से, और ये तो वो केस हैं जो केस चल रहे हैं, पेंडिंग है, लेकिन ऐसे बहुत सारे बूढ़े माँ बाप भी होंगे जिन्होंने अभी तक केस नहीं डाला होगा, या फिर जिनको जानकारी नहीं कि कैसे केस डलेगा, या फिर जो अभी भी दर दर के ठोकरे खा रहे हैं, जिनको पता ही नहीं है, आंखों से दिखना कम हो गया, सुनना कम हो गया, अब वो क्या केस करवाएंगे। तो ये तो वो केस है my dear जो भारत की court में फिलहाल पेंडिंग है। इसके अलावा अगर किसी बूढ़े माँ बाप ने अपने बच्चे के ऊपर मेंटेनेंस का केस लगा रखा है, यानी कि 125 crpc का, काफी सारे लोग इस धारा को अच्छे से पहचानते होंगे क्योंकि काफी फेमस धारा 125 मेंटेनेंस के लिए लगाई जाती है कि अगर किसी को अपना गुजारा भत्ता चाहिए अपनी औलाद से तो 125 लगा दिया जाता है। तो अगर कोई 125 का मुकदमा पेंडिंग है किसी court के अंदर और वो मुकदमा किसी बूढ़े माँ बाप ने अगर लगवाया है, ये सारे है ना तीनों के तीनों सीनियर सिटीजन के लिए है ये। कोई ये सोचे ना कि कोई लड़की है उसका डीवी का चल रहा है, कोई लड़की का, उसके लिए नहीं है, ये सीनियर सिटीजन के लिए। अगर इनके ये केस पेंडिंग है तो इन केसों को 1 जुलाई 2024 से पहले पहले निपटवा दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आ चुके हैं, हर court को ऑर्डर मिल चुके हैं कि अगर आपके court में कोई ऐसा मामला पेंडिंग है तो उसको निपटवाओ, उसको जल्दी से जल्दी उसका निपटारा करो। इसके अलावा ये वो तीन केस हैं जिनका निपटारा हो जाएगा 1 जुलाई 2024 से पहले पहले। अब ये केसों का निपटारा सही हो रहा है, गलत हो रहा है, आपका क्या राय है, या फिर इनके अलावा कोई और भी ऐसे केस होने थे जिनका निपटारा होना था, होना ही होना था, तो वो कौन से मामले होने चाहिए थे, उसके लिए आप कमेंट करके बता सकते हैं, मेरे तक अपना सुजेशन पहुंचा सकते हैं, या फिर आपका सुजेशन जो दूसरे लोग वीडियो देख रहे हैं उनको भी मिलेगा कि भैया इन तीन के अलावा कोई चौथा केस या पांचवा केस, छठा केस ऐसा होता जिसका निपटारा होता तो और देश के लिए अच्छा होता, वो आप कमेंट करके बता सकते हैं। यहां तक की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, नहीं अच्छी लगी इसको डिसलाइक कर लें, और अगर अच्छी लगी तो किसी एक के पास में जरूर शेयर कर दें। मेरे से अगर संपर्क करना तो डिस्क्रिप्शन में मेरे संपर्क सूत्र आपको मिल जाएंगे, इंस्टाग्राम की आईडी मिल जाएगी, कॉलिंग नंबर मिल जाएगा, व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा और ग्रुप का लिंक भी आपको मिल जाएगा। इसके, इससे अगली बात देखो, इससे अगली बात यह है भाई कि अगर किसी बूढ़े माँ बाप ने अपने बच्चों को अगर बेदखल किया है तो फिर वो बेदखली अगर कर चुके हैं तो उसके बाद फिर वो बच्चा जो है बूढ़े माँ बाप की property में हक नहीं पा सकता है। ये भी सीनियर सिटीजन एक्ट कहता है, क्योंकि काफी सारे लोगों का ये मानना है कि अगर किसी को property मिली हुई है खानदानी, तो खानदानी property से बेदखल नहीं कर सकता है। तो बूढ़े माँ बाप को सीनियर सिटीजन एक्ट में ये राइट मिला हुआ है कि वो खानदानी property से भी अपने बच्चों को बेदखल कर सकते हैं अगर उनके साथ में बुरा बर्ताव कर रहे हैं तो। तो अगर किसी माँ बाप को बेदखल किया गया, यानी कि बच्चों ने बेदखल किया है, तो माँ बाप भी बच्चों को बेदखल कर सकते हैं। इसके अलावा एक चीज और भी बता देता हूं आपको कि काफी सारे माँ बाप क्या करते हैं, अपने बच्चों पे भरोसा करते हैं, सभी करते हैं, नॉर्मल सी बात है, ठीक है। तो वो अपने बच्चों पे भरोसा करते हैं, वो क्या सोचते हैं, यार property का मैटर ऐसा ही है कि अगर कल को हम मर मरा गए ना तो फिर पीछे से property के लिए लड़ाई होती फिरेगी, इनके सर फूटते चलेंगे या फिर कोई मर जाएगा। इससे अच्छा हमको तो property साथ लेके जानी नहीं है, जो जिसको जितनी property देनी उतनी उसको property हम दे देते हैं। यानी कि अपने जीते जी माँ बाप क्या करते हैं, अपने बच्चों के नाम पे property करवा देते हैं, ये भाई ये तू रख ले, इतना हिस्सा तू रख ले, इतना हिस्सा ये तू रख ले। लेकिन बाद में क्या होता है, जिसने हिस्से दिए हैं अपनी property से उसी को घर से निकाल दिया जाता है, यानी कि उन्हीं बूढ़े माँ बाप को घर से धक्के मार के चलो बाहर, पहले उनकी property ले ली, तब ऐसे में वो बूढ़े माँ बाप अपनी संपत्ति भी वापस ले सकते हैं। यानी कि अगर किसी ने अपनी संपत्ति को अपनी मर्जी से किसी को दिया हो, किसी के नाम करवाई हो, तो अपनी मर्जी से उसको वापस भी ले सकता है। और वापस लेने के लिए उसको जाना पड़ता है सेक्शन 23 के अंदर।
ये सेक्शन 23 होता है सीनियर सिटीजन एक्ट का, सेक्शन 23 के तहत में, ठीक है। तो ये कुछ जानकारी थी my dear. naya kanoon आने से पहले पहले ऐसे केसों को खलास कर दिया जाएगा, इनका निपटवारा करवा दिया जाएगा। इसके अलावा अगर आपको किसी और टॉपिक पे जानकारी चाहिए तो प्लीज आप हमें बता सकते हैं नीचे कमेंट करके, हम आपको जानकारी जरूर बना के देंगे। और अगर यहाँ तक की जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज, ठीक है, इसको शेयर जरूर कर दें, सब्सक्राइब जरूर कर लें, लाइक जरूर कर लें। Thank you, thank you my dear.